जय हिंद दोस्तों। तो आज हम लोग बात करेंगे Concre के बारे में। किसके बारे में? Concre के बारे में। सभी लोग जानते हैं कि Concre विश्व भर में सबसे अधिक में प्रयोग किया जाने वाला कंस्ट्रक्शन मटेरियल है। ये क्या है? एक कंस्ट्रक्शन मटेरियल है, कंस्ट्रक्शन मटेरियल है जो विश्व भर में सबसे अधिक यूज किया जाता है, सबसे अधिक यूज किया जाता है। Concre एक कंस्ट्रक्शन मटेरियल है जो विश्व भर में सबसे अधिक यूज किया जाता है। और Concre को लोग क्यों जानता है? उसकी वर्सैलिटी के बारे में, जिसको हम लोग विफलता के नाम से भी जानते हैं, उसका स्ट्रेंथ के कारण, जिसके शक्ति हम लोग बोलते हैं, और उसका ड्यूरेबिलिटी के कारण, उसकी ड्यूरेबिलिटी के कारण, जिसे हम लोग स्थायिता भी कहते हैं। तो ठीक है, Concre हम लोग जान गए क्या है। Concre विश्व भर में सबसे ज्यादा यूज करने वाला एक कंस्ट्रक्शन मटेरियल है। ये Concre को जानने का ये प्रसिद्ध इसके लिए है कि इसकी जो विफलता है वो बहुत देर से होती है, इसकी, इसमें शक्ति बहुत ज़्यादा है, इसमें ड्यूरेबिलिटी बहुत ज़्यादा है, इसके लिए हम लोग जानते हैं शक्ति को। एक्चुअली में Concre है क्या? तो Concre एक मिश्रण है। हम लोग बोल सकते हैं कि Concre एक मिक्सचर है, किसका है? सीमेंट का, सीमेंट का, और किसका है? एग्रीगेट का। एग्रीगेट में हम लोग जैसे कि सैंड ले सकते हैं या तो ग्रेवल ले सकते हैं, ये हो गया एग्रीगेट में। और किसका मिक्सचर है? वाटर का। कौन सा वाटर? ड्रिंकिंग वाटर का, ड्रिंकिंग वाटर का, फ्रेश वाटर एकदम होना चाहिए। ओके, और किसका मिक्सचर है? और एड मिक्सचर का। ओके, तो हम लोग जान गए Concre एक कंस्ट्रक्शन मटेरियल है। ये इसके लिए प्रसिद्ध है कि इसकी वर्सैलिटी, स्ट्रेंथ और ड्यूरेबिलिटी इसमें सब हाई होता है, इसके लिए Concre प्रसिद्ध है। ये क्या है? Concre एक्चुअली में एक मिक्सचर है, किसका किसका? सीमेंट, एग्रीगेट, वाटर और मिक्स एडमिक्सचर्स का। सीमेंट, एग्रीगेट, वाटर, एडमिक्सचर, ये ती चारों का, ये चारों का मिक्सचर है सीमेंट Concre. अब ये चारों अपने आप में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है Concre के अंदर। Concrete के अंदर ये चारों अपने आप में एक अंदर महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। अगर हम बात करें सीमेंट की, अगर बात करें हम सीमेंट की। तो सीमेंट क्या है? सीमेंट एक बाइंडिंग मटेरियल है, बाइंडिंग मटेरियल है। ये क्या करता है, जो कोर्स एग्रीगेट होते हैं, एग्रीगेट होते हैं ये दो टाइप्स के होते हैं। ये कितने टाइप के होते हैं? टू टाइप्स के होते हैं। एक फाइन होते हैं और एक कोर्स होते हैं। तो जो सीमेंट रहता है वो कोर्स एंड फाइन एग्रीगेट को बाइंड करने का काम करता है, फाइन एग्रीगेट को बाइंड करने का काम करता है। ओके, हम लोग ये जान गए। अब एग्रीगेट, तो एग्रीगेट हम लोग क्रश्ड स्टोन जो होता है, क्रश्ड स्टोन और स्टोन जो होते हैं वो क्रश्ड स्टोन को हम लोग फाइन एग्रीगेट के अंदर ले लेंगे, स्टोन को हम लोग कोर्स एग्रीगेट के अंदर ले लेंगे। तो एग्रीगेट जो होता है एक क्रश्ड स्टोन होता है और ये जनरली टू टाइप्स के होते हैं, ये फाइन एग्रीगेट होते हैं और कोर्स एग्रीगेट होते हैं। ये समझ गए हम लोग। अगर हम लोग, आप लोग बी आई एस पढ़े होंगे, sieve number, sieve number 480, इसमें साफ-साफ लिखा गया है कि अगर, अगर आपका सीव नंबर 480 अगर पास्ट कर देता है स्टोन, जो स्टोन पास कर देता है उसको हम लोग फाइन एग्रीगेट के अंदर में रखते हैं। जो रिटेन कर जाता है सीव नंबर 480 में, जो रिटेन कर जाता है उसको हम लोग कोर्स एग्रीगेट के अंदर में रखते हैं। तो ये एग्रीगेट का हो गया। इसमें हम लोग वाटर भी मिक्स कर रहे हैं, तो वाटर की क्या है, अगर हम लोग इसमें वाटर मिक्स कर रहे हैं तो ये जो वाटर है ये पूरा फ्रेश वाटर होना चाहिए, फ्रेश वाटर, ये ड्रिंकिंग वाटर ही होना चाहिए। कहने का मतलब है इसमें ऑयल नहीं होना चाहिए, एल्गी नहीं होना चाहिए, ग्रीस नहीं होना चाहिए और किसी भी प्रकार का वेजिटेबल्स मैटर्स नहीं होना चाहिए इसमें। हमारा फ्रेश वाटर इसमें मिक्स किया जाता है। उसमें साथ साथ हमने देखा एक और है, ये क्या है, एडमिक्सचर। तो हम लोग Concrete में एडमिक्सचर्स भी यूज कर रहे हैं। क्या यूज कर रहे हैं, एडमिक्सचर्स। तो एडमिक्सचर्स का मुख्य काम क्या होता है, change in property, change in property. किसी भी मटेरियल का, कंस्ट्रक्शन मटेरियल को अगर हम लोग एडमिक्सचर्स ऐड करते हैं तो इसमें उसकी प्रॉपर्टी को चेंज कर देता है, उसकी स्ट्रेंथ को घटा देगा या बढ़ा देगा, उसकी ड्यूरेबिलिटी को घटा देगा या बढ़ा देगा, उसकी वर्केबिलिटी को घटा या बढ़ा सकता है। मतलब चेंज इन प्रॉपर्टी एक प्रकार से एडमिक्सचर्स कहलाता है। तो हम लोग एडमिक्सचर्स क्यों यूज करते हैं Concrete में, क्योंकि अगर हमें ट्रांसपोर्टेशन करके अगर Concrete कहीं लेके जाना है तो ट्रांसपोर्टेशन के टाइम में Concrete में वर्केबिलिटी, स्ट्रेंथ, सेटिंग टाइम, जो सीमेंट का हम लोग जनरली देखा जाता है, सीमेंट का सीमेंट का जो इनिशियल सेटिंग टाइम होता है वो थर्टी मिनट्स होते हैं और फाइनल सेटिंग टाइम जो होते हैं वो टेन आवर्स होते हैं। ओके, इसके हिसाब से अगर हम लोग Concre में अगर जाते हैं तो अगर सेटिंग अगर जल्दी हो जाए थर्टी मिनट्स और टेन आवर्स के बीच में, हमें अगर thirty minute initial setting time है थर्टी मिनट्स, इसके अंदर में अगर हम लोग नहीं खाली पाए, ज़्यादा दूर लग गया, तो हम लोग क्या करते हैं, उसमें हम लोग एडमिक्सचर्स यूज़ करते हैं कि उसकी सेटिंग, इनिशियल सेटिंग टाइम को इंक्रीज कर दे। ये डिपेंड किया जाता है उसकी स्ट्रेंथ, ड्यूरेबिलिटी और वर्केबिलिटी के हिसाब से कि हम लोग कौन सा एडमिक्सचर उसमें यूज़ करेंगे। तो हम लोगों ने क्या-क्या देखा, देखा कि Concre क्या है, ये एक कंस्ट्रक्शन मटेरियल है जो पूरे विश्व में सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है। ये प्रसिद्ध होने का कारण है इसका Concre का कि इसकी वर्सैलिटी, स्ट्रेंथ और ड्यूरेबिलिटी सबसे अच्छी होती है। ये मिक्सचर्स होते हैं सीमेंट, एग्रीगेट और वाटर एडमिक्सचर का। सीमेंट एक बाइंडिंग मटेरियल है जो coarse aggregate and fine aggregate को बाइंड करने का काम करता है। एग्रीगेट एक क्रश्ड स्टोन है, इसे सैंड हम लोग या ग्रेवल भी यूज कर सकते हैं। अगर एग्रीगेट के बारे में बात करें तो ये टू टाइप्स के होते हैं, ये फाइन एग्रीगेट होते हैं और कोर्स एग्रीगेट होते हैं। अगर आप लोगों ने B I S sieve four eighty अगर देखा है, सीव नंबर फोर एटी अगर हम लोग उसमें पास कर देंगे तो वो फाइन एग्रीगेट में आ जाता है, रिटेन कर जाता है उसे, तो वो एक कोर्स एग्रीगेट में आ जाता है। एडमिक्सचर्स वो चेंज इन प्रॉपर्टी के लिए काम आ जाता है, उसकी प्रॉपर्टी को हम लोग Concre की प्रॉपर्टी को अगर चेंज करना रहे, इंक्रीज करना रहे, बढ़ाना रहे, घटाना रहे, तो हम लोग एडमिक्सचर्स का यूज करते हैं। एडमिक्सचर्स में हम लोग कॉमन सोडा और लैम और कैल्शियम सल्फेट, सिलिकेट, ये सब बहुत सारे एलम, बहुत सारे हम लोग एडमिक्सचर्स यूज करेंगे। तो हम लोग आज के video में इतना ही जानते हैं। आगे हम लोग देखेंगे Concre की क्या-क्या बेनिफिट्स है, क्या-क्या डी बेनिफिट्स है। ओके, थैंक यू, धन्यवाद।